राजधानी दिल्ली में पिछले डेढ़ महीने में साढ़े तीन सौ बेघर लोगों की ठंड की वजह से मौत हो गई है। हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कार्यकारिणी अध्यक्ष haroon yousuf मौजूद हैं। सर, साढ़े तीन सौ लोगों की लगभग मौत हो चुकी है बेघर लोगों की। सरकार कह रही है कि वो रिपोर्ट मांगी है, डिपार्टमेंट से जांच करेंगे।
देखिए, इससे ज़्यादा बेहिसी और इनसेंसिटिवनेस का कोई प्रमाण नहीं हो सकता। लगातार जितनी तेज़ ठंड पिछले एक महीने में पड़ी है दिल्ली में, ये एहसास arvindkejriwal को होना चाहिए। एक आम नागरिक भी अगर कोई सड़क पे चलता हुआ कोई जानवर है और ठंड में ठिठुर रहा है तो स्वेटर या कोई गर्म चीज़ ला के उस पर डाल देते हैं। ये सरकार जो लोगों के सामने हमेशा अपनी यतीमी का, बेबसी का रोना रोती है, तो सरकार है किस लिए? आज दिल्ली के अंदर साढ़े तीन सौ लोगों की मौत होना और हॉस्पिटल की हालत आप देख लें क्या है। मैं समझता हूँ कि arvindkejriwal सिवाय नारे देने के और कोई काम इस पिछले चार वर्षों में नहीं किया है। आज जिस तरीके से गरीब राशन के लिए भटक रहे हैं, राशन नहीं मिल रहा उनको, उनके राशन कार्ड निरस्त कर दिए गए, कोई इंक्वायरी, हर चीज़ पे इंक्वायरी। दिल्ली में रोज़ गैंग रेप हो रहे हैं, रेप्स हो रहे हैं, लेकिन kejriwal जी कहते हैं हम जांच कराएंगे। जो वो, अ, महिला, अ, अ, होम था, यहाँ से लड़कियां भाग गई थी, उस पर भी जांच करा रहे। कौन सी जांच की रिपोर्ट आई है ये arvindkejriwal जी बताएं। आज, अ, करोड़ों रुपए के इश्तिहार दे दिए कि हमने रेन बसेरे बना दिए और गरीब लोगों के हम मसीहा हैं, तो साढ़े तीन सौ लोग कैसे मर गए? मैं समझता हूँ कि दिल्ली के लोग असली चेहरा पहचान रहे हैं। खाली नारों से, रोने से और ये कहने से कि हमारी, हम छोटे से आदमी हैं जी, हमारी औकात क्या है, आने वाले वक्त में दिल्ली की जनता बहुत सक्षम है और किसको कहाँ बैठाना है उसको वो अच्छे से जानती है।
सर, आप भी सरकार में रहे हैं, पिछले पंद्रह साल आपकी सरकार रही थी, उस दौरान भी इस तरीके के मामले सामने आते थे। कमी क्या है, किस वजह से इस तरीके की ये जो मौतें हैं वो लगातार बढ़ रही हैं? नाइट शेल्टर्स की कमी है या पूरी व्यवस्था जो होनी चाहिए थी वो, वो नहीं हो पाई?
देखिए, जो वादे इन्होंने किए थे, दिल्ली में आबादी बढ़ रही है, दिल्ली में बहुत, अ, बेघर लोग हैं जिनके बारे में हम लोगों ने सर्वे कराए थे उस वक्त और उनको बीपीएल के कार्ड भी इशू कराए थे और तमाम जो हॉस्पिटल की सुविधाएं थी वो उनको दी जाती थी। और जब सर्दी आने वाली होती थी तो उससे तीन महीने पहले हमारी, अ, पूर्व मुख्यमंत्री शीला जी और तमाम कैबिनेट जो है इसके ऊपर चर्चा करते थे कि कैसे बेहतर, बेहतर किया जाए इंतज़ाम। यहाँ तो घटना होने के बाद सिवाय जांच के और पहले क्या इंतज़ाम किए जाए उस पर कोई चर्चा नहीं होती। तो मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा दर्दनाक, इससे ज़्यादा बेहिसी, इससे ज़्यादा इनसेंसिटिविटी की कोई मिसाल नहीं हो सकती कि जो आदमी कहता है मैं गरीबों का मसीहा हूँ, वहाँ गरीब साढ़े तीन सौ गरीब जान अपनी गंवा बैठते हैं ठंड की वजह से।
जिम्मेदार किसे मानते हैं? पूरी तरह से जिम्मेदार कौन?
देखिए, जब आप सरकार में होते हैं, आपके विभाग आपको रिपोर्ट करते हैं और आप उनको दिशा निर्देश देते हैं कि अब आपको क्या करना है। केजरीवाल जी सिवाय इसके कि अफसर और अफसर साथ नहीं दे रहे मेरा, अफसरों से लड़ाई है, यही यही अफसर थे, यही लोग थे जिनसे हमने पंद्रह साल सरकार चली कांग्रेस की और उसके अंदर जो जो भी काम थे वो बेहतर तरीके से हुए। आज arvindkejriwal उनके पास दिखाने के लिए कुछ नहीं। सिग्नेचर ब्रिज जो आज से चार साल पहले तैयार होना था, सिर्फ इसलिए नहीं हुआ कि कांग्रेस की सरकार की और शीला जी की इसके अंदर वाहवाही होगी। इससे ज़्यादा आप शर्मनाक बात समझ सकते हैं। और मैं समझता हूं कि दिल्ली के लोग अच्छे से समझ रहे हैं और congress पार्टी पूरे दमखम के साथ, क्योंकि कांग्रेस दिन ब दिन लोगों का विश्वास कांग्रेस में लौट इसलिए रहा है कि जो हम कहते थे वो करते थे।